Hello Students, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। वह टॉपिक है आपका लेंस मेकर सूत्र, यानी लेंस मेकर फार्मूला, ठीक है ना। पतले लेंस के द्वारा अपवर्तन का क्या सूत्र है, उसी सूत्र को आज की इस वीडियो में हम लोग डिराइव्ड करने वाले हैं। पतले लेंस के द्वारा प्रकाश के अपवर्तन का जो सूत्र होता है, उसी सूत्र का नाम दिया जाता है लेंस मेकर सूत्र, ठीक है ना। तो लेंस मेकर सूत्र आज की इस वीडियो में हम लोग दो टॉपिक से देखेंगे। पहली बार हम लोग जो प्रूफ करेंगे उसमें लेंस के दोनों ओर का जो माध्यम होगा वह समान होगा, ठीक है ना। लेंस मेकर फार्मूला दो विधियों में, ठीक है ना, दो फॉर्म में। पहला फॉर्म कौन सा होगा? जब लेंस के दोनों ओर माध्यम समान हो तब क्या है फार्मूला। बाद में हम लोग देखेंगे कि जब लेंस के दोनों ओर माध्यम अलग-अलग हो, भिन्न-भिन्न माध्यम हो, तब क्या फार्मूला है, ठीक है ना। तो सबसे पहले लेंस मेकर फार्मूला में पहली बार हम लोग कब प्रूफ करने वाले हैं? फर्स्ट टाइम हम लोग प्रूफ करेंगे कि जब लेंस के दोनों ओर माध्यम समान हो, जब लेंस के दोनों ओर, दोनों ओर माध्यम समान हो, यानी कि लेंस के दोनों साइड, लेफ्ट हैंड साइड भी राइट हैंड साइड भी जो माध्यम हो वह क्या हो, समान हो, तब लेंस मेकर फार्मूला क्या कहता है वो हम लोग देखेंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वह है फिगर, ठीक है। इस टॉपिक में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में पूछा जाता है, आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है ना। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर कोई चीज़ समझने वाला है तो वह है इसका फिगर। तो प्लीज़ आप इसके फिगर को बिना स्किप किए अच्छे से समझ जाएंगे तो ये पूरा टॉपिक आपको एकदम आसान लगेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एक उत्तल लेंस बना लेते हैं, ठीक है ना। कुछ इस प्रकार से हमने उत्तल लेंस बना लिया है। फिर से एक अच्छा सा फिगर बनाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फिगर ही है, अगर आपने फिगर समझ लिया है तो सब कुछ समझ लिया है। ये हमने क्या बनाया है, एक उत्तल लेंस। सपोज करते हैं इस उत्तल लेंस का ये क्या है, मुख्य अक्ष है। हमने क्या कहा है कि लेंस के दोनों ओर का जो माध्यम है वह समान है, यानी इधर अगर एन वन माध्यम है तो लेंस के उस साइड वाला जो माध्यम होगा वह भी कितना होगा, एन वन होगा, ठीक है ना। सपोज करते हैं इस लेंस का जो माध्यम है वह एन टू है और एन टू का जो मान है, ठीक है ना, एन टू का जो मान है वह ग्रेटर देन एन वन के मान से, यानी एन टू बड़ा है एन वन से, यानी ये वाला जो माध्यम होगा वह विरल माध्यम होगा, ठीक, और ये वाला जो माध्यम होगा वह कैसा माध्यम होगा, सघन माध्यम होगा। ठीक, यहाँ पे हमने कह दिया N two is greater than N one, यानी ये माध्यम सघन है, ये माध्यम विरल है। लेंस के दोनों ओर का माध्यम समान है, यानी इधर वाला भी माध्यम क्या होना चाहिए, विरल होना चाहिए। समझ गए? ठीक, क्योंकि जो माध्यम इधर है लेंस के दूसरे साइड भी माध्यम वही है। अब देखिए, चलिए इस लेंस में दो पृष्ठ होंगे, पहला पृष्ठ ये वाला है, दूसरा पृष्ठ ये वाला है। पहला पृष्ठ कुछ इस प्रकार से रहा होगा, गोला उसी से काट करके हमने बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसका जो इस वाले पृष्ठ का जो वक्रता केंद्र होगा वह कहीं यहाँ पे होगा, ठीक है। पहले वाले पृष्ठ का वक्रता केंद्र हमने कह दिया है सी वन। दूसरा वाला पृष्ठ ये है, इसका गोला कुछ इस प्रकार से रहा होगा, ठीक है ना। तो इसके वक्रता केंद्र को हमने बोल दिया है सी टू। ध्यान से समझिएगा, ये क्या है सी वन, ये क्या है सी टू। कोई ऑब्जेक्ट वस्तु हमने यहाँ पे रखा हुआ है, ओ से ऑब्जेक्ट यानी वस्तु को यहाँ पे हमने क्या किया हुआ है, रखा हुआ है। अगर इस वस्तु का प्रतिबिंब बनाना है तो इस वस्तु से दो किरणें चलनी चाहिए। पहली किरणें हमने माना ऐसे सीधे इसके प्रकाशिक केंद्र से होते हुए सीधे निकल गई। आप जानते हैं कि प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली किरणें बिना विचलित हुए सीधे निकल जाती है, तो पहली किरणें ऐसे सीधे निकल जाएंगी। अब चलिए बात करते हैं दूसरी वाली किरण की। तो दूसरी वाली किरण कुछ इस प्रकार से गया, ठीक। अब जब से यहां से यहां पे पड़ा, ठीक है ना, इस वाले पे जैसे ही पड़ा तो ये वाला पृष्ठ क्या करेगा, इसको अपवर्तित करेगा, ठीक है ना। पहले वाले पृष्ठ पे, अभी इसको सेकेंड वाले पृष्ठ को भूल जाइए, आप केवल बात करिए पहले वाले पृष्ठ का। तो जैसे ही यह प्रकाश की किरण इस पहले वाले पृष्ठ पर गिरेगी, यहां विरल माध्यम से प्रकाश किस माध्यम में जा रहा है, सघन। ये विरल माध्यम है, ये सघन माध्यम है। तो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगा तो अभिलंब की ओर झुकेगा। तो यहां पे हमें पता रहना चाहिए अभिलंब। तो अभिलंब कैसे पता चलेगा? अभिलंब के लिए आप जानते हैं कोई भी गोला है, अगर उस गोले के केंद्र को उसके पृष्ठ से कहीं भी मिला देंगे तो वह 90 डिग्री बनेगा, ठीक है ना। ये गोला है, इसके पृष्ठ पर कहीं भी आप मिला दीजिए 90 डिग्री, गोला है कहीं भी मिला दीजिए 90 डिग्री। तो ये केंद्र है, इस केंद्र को इस पृष्ठ से मिलाएंगे, अगर हम इस केंद्र को इस वाले पृष्ठ से अगर मिला देंगे तो कितने अंश का कोण बनेगा, 90 डिग्री का कोण बनेगा। तो चले हम लोग 90 डिग्री का कोण बनाने के लिए यहाँ पे ऐसे अभिलंब खींच देते हैं, ठीक। ये हमने क्या खींच दिया, अभिलंब। ये क्या है, नॉर्मल एन वन, नॉर्मल मतलब अभिलंब, ये 90 डिग्री का कोण बनाएगा। ध्यान दीजिएगा, देखिए इस वाले प्रकाश की किरण को ऐसे सीधे जानी चाहिए थी, ऐसे सीधे एकदम स्ट्रेट निकल जाना चाहिए था, लेकिन यह प्रकाश की किरण सीधे नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि यह विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है, और जब कोई प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है तो वह अभिलंब की ओर झुकता है, ठीक है ना। अब देखिए ये प्रकाश किरण अभिलंब की ओर झुकेगा, यानी इस साइड क्या होगा, झुकेगा, ठीक। तो अभिलंब की ओर झुकेगा तो ये प्रकाश की किरण ऐसे जाना चाहेगा, ठीक है ना, ये प्रकाश की किरण ऐसे जाएगा, अभिलंब की ओर झुका। अब देखिए फिर से ये क्या होगा, समझिएगा, फिर से ये क्या होगा, फिर से यहां से ये अपवर्तित होगी, ठीक है ना। लेकिन अगर ये दूसरा वाला पृष्ठ यहां पर उपस्थित नहीं होता तो ये जो था वह कुछ इस प्रकार से आपका निकल जाता, ठीक है ना। अगर ये बीच वाला दूसरा पृष्ठ नहीं होता तो ये डायरेक्ट यहाँ से होते हुए यहाँ जाता, इस वाले किरण को यहाँ पे काटता और जो प्रतिबिंब होता यहाँ पे बन जाता। लेकिन प्रतिबिंब यहाँ पे बन नहीं रहा है। क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि यहाँ पर एक और पृष्ठ उपस्थित हो गया। अभी ये इसको क्या करेगा, रोकेगा, ठीक है ना। अभी पहले वाला पृष्ठ इसको अपवर्तित किया, लेकिन ये दूसरा वाला पृष्ठ भी यहाँ पे आ गया बीच में रास्ते में, ठीक है। अब ये भी इसको रोकेगा तो ये भी अपवर्तित करेगा, ठीक है। तो ये भी अपवर्तित करेगा तो इस पर भी हमें क्या खींचना पड़ेगा, अभिलंब। तो यह दूसरा वाला पृष्ठ है, अभिलंब खींचने के लिए इसके केंद्र से हम लोग क्या करते हैं, मिला देते हैं, ठीक है ना, कुछ इस प्रकार से ये अभिलंब हमने खींच दिया। अब देखिए प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है। प्रकाश की किरण जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तब क्या होता है आप बताइए। सघन माध्यम से विरल माध्यम में जब जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। हमें देखिए प्रकाश की किरण को ऐसे जाना चाहिए था, ठीक है, अभिलंब क्या है, ये है, तो प्रकाश की किरण इस अभिलंब से क्या होगी, दूर हटेगी, यानी कि ये प्रकाश की किरण इससे इधर जाएगी। देखिए प्रकाश की किरण को ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन ये पृष्ठ यहाँ पे आ गया, जिसके कारण यह इसको अपवर्तित करेगा। किधर करेगा, अभिलंब से दूर हटाएगा, यानी कि अभिलंब से दूर ऐसे हटाया, ठीक है। अब प्रकाश की किरण ऐसे गई, ठीक, तो वास्तव में जो प्रतिबिंब बनेगा वह यहां पे बनेगा। पहले वाले पृष्ठ के कारण जो प्रतिबिंब बनता है वह यहां पे बनता है, लेकिन इस पूरे लेंस के कारण जो प्रतिबिंब बनेगा वह कहां पे बनेगा, I dash पर बनेगा। सॉरी I dash नहीं कहिए, इसको आई कहिए, ठीक है। तो फिगर आप समझ पाए कि नहीं समझ पाए? I hope एकदम आसान फिगर है। अगर आपने समझा होगा तो बढ़िया है, नहीं तो फिर से रिवर्स करके आप लोग इसको अच्छे से समझ जाइएगा। अब चलिए देखते हैं हम लोग जानते हैं कि यहाँ से वस्तु के बीच की जो दूरी होती है, प्रकाशिक केंद्र से वस्तु के बीच की जो दूरी होती है उसका नाम होता है यू। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी, यू। पहले वाला जो प्रतिबिंब बन रहा था, पहले वाले पृष्ठ के लिए जो प्रतिबिंब बन रहा था उसको हमने कह दिया क्या है, भी डैश है, क्योंकि प्रकाशिक केंद्र से प्रतिबिंब के बीच की दूरी क्या है, भी होता है। लेकिन यहाँ I dash है तो हमने क्या कह दिया है, भी डैश है। ये एक्चुअल प्रतिबिंब नहीं है, एक्चुअल प्रतिबिंब यहाँ पे बन रहा है, ध्यान दीजिएगा, एक्चुअल प्रतिबिंब यहाँ पे बन रहा है। तो एक्चुअल प्रतिबिंब से जो दूरी हमने माना है वह कितना माना है, भी को माना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब यहां से यहां तक की दूरी यानी पहले वाले पृष्ठ का जो वक्रता केंद्र है उसको हमने मान लिया है आर वन. यहां से यहां तक की दूरी कितना है, आर वन. दूसरे वाले पृष्ठ की जो वक्रता केंद्र है, वक्रता त्रिज्या है, उसको हमने मान लिया है are to. तो ये वाली दूरी हमने क्या है, are to है। ये सब मानने मनाने की बात है, I hope आप समझ रहे होंगे। सबसे पहले प्रकाशिक केंद्र ये क्या है आपका, सपोज करते हैं प्रकाशिक केंद्र है, पतला लेंस है तो पतले लेंस का जो प्रकाशिक केंद्र होता है वह एकदम बीचों बीच में होता है, ठीक है ना। तो प्रकाशिक केंद्र से वस्तु के बीच की दूरी हमने क्या माना है, यू. प्रकाशिक केंद्र से जो आभासी प्रतिबिंब बन रहा था पहले वाले पृष्ठ के कारण, वह हमने मान लिया है भी डैश। वास्तव में जो प्रतिबिंब बन रहा है वह होगा भी, ठीक है। पहले वाले की वक्रता त्रिज्या हमने मान लिया है आर वन, दूसरे वाले की वक्रता त्रिज्या हमने मान लिया है are to. तो ये है लेंस की जब दोनों ओर माध्यम समान है तब प्रतिबिंब कैसे बनेगा। इसको प्रूफ करना तो एकदम आसान है। इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में आपको अच्छे से समझाया था कि कोई गोली पृष्ठ है, ठीक है, इस गोली चाहे अवतल गोली पृष्ठ हो चाहे उत्तल गोली पृष्ठ हो, इस गोली पृष्ठ के लिए अपवर्तन का क्या सूत्र होता है, ठीक है। किसी भी गोली पृष्ठ के लिए एक पृष्ठ, ठीक है, किसी भी गोली पृष्ठ के लिए जो अपवर्तन का सूत्र होता है वह हमने वहां पे प्रूफ किया था, वह एन टू के बटे भी माइनस एन वन के बटे U is equal to N two minus N one बटे आर. ये फार्मूला अगर आपको पता है तो इस फार्मूले से आप आसानी से इस सबको प्रूफ कर सकते हैं। अगर नहीं पता है तो प्लीज़ सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखिए, तब जाकर के इस वीडियो को देखिए। चलिए समझते हैं। एन टू क्या है, बाद वाला, मतलब यहाँ पहले वाले पृष्ठ से जा रहा है प्रकाश, दूसरे वाले माध्यम में दूसरे वाले को लिखेंगे, बटे भी एन टू के साथ हमेशा क्या लिखते हैं, प्रतिबिंब को लिखते हैं, ठीक है। तो एन टू बटे भी लिखेंगे माइनस एन वन बटे यू बराबर N two minus N one बटे आर, ठीक है ना। इतना आप समझ गए होंगे। अब चलिए प्रूफ करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लेंस के प्रथम पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, ठीक है। सबसे पहले लेंस के प्रथम पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, लेंस के प्रथम पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, लेंस के प्रथम पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र। चलिए इस वाले फार्मूले को अप्लाई कीजिए। सबसे पहले सबसे पहले क्या होता है, एन टू बटे भी, यानी पहले से दूसरे में जा रहा है तो दूसरा वाला लिखते हैं। तो दूसरा वाला माध्यम क्या है, देखिए पहले प्रकाश की किरण इसमें इससे जा रहा है, इससे इसमें जा रहा है, तो दूसरा वाला माध्यम क्या है, एन टू। दूसरा वाला माध्यम क्या है, एन टू बटे भी, भी मतलब प्रतिबिंब। तो पहला वाला जो पृष्ठ है वह प्रतिबिंब कहाँ पे बना रहा है, I dash पर। ये आई दूसरा वाला पृष्ठ बना रहा है, ध्यान दीजिएगा। पहला वाला पृष्ठ जो है वह प्रतिबिंब कहाँ बना रहा है, I dash पर। तो I dash के बीच की दूरी कितना है, भी डैश। तो एन टू बटे कितना हो जाएगा, भी डैश। माइनस है फार्मूले में तो माइनस लगा है, बटे एन वन। एन वन मतलब जहां से प्रकाश की किरण चली है वह माध्यम, तो ये माध्यम क्या हो जाएगा, एन वन, एन वन बटे you object, तो ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी कितना है, यू है, is equal to N two minus N one, तो N two minus N one बटे आर, आर मतलब वक्रता त्रिज्या। तो पहले वाले पृष्ठ का वक्रता त्रिज्या, पहले वाले पृष्ठ का वक्रता त्रिज्या कितना है, आर वन है, तो इसको आर वन कह दिया, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ये फार्मूला समझ में आया? चलिए ठीक है। देखिए ये जो हमने फार्मूला लगाया है, इस वाले फार्मूले से हमने पहले वाले पृष्ठ के लिए लगाया है, अब दूसरे वाले पृष्ठ के लिए, ठीक है ना। लेंस के द्वितीय पृष्ठ से, लेंस के द्वितीय पृष्ठ से पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र। अब चलिए द्वितीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र लगाते हैं, अपवर्तन का सूत्र। चलिए देखते हैं दूसरे वाले पृष्ठ में, मतलब इस वाले पृष्ठ पर प्रकाश कहां से कहां जा रहा है। देखिए दूसरे वाले पृष्ठ पर प्रकाश यहां से यहां पे जा रहा है, यानी एन टू से एन वन में जा रहा है, ठीक है। दूसरे वाले पृष्ठ के लिए प्रकाश एन टू से इस माध्यम में जा रहा है, एन टू से एन वन में जा रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये जानने वाली है वस्तु। देखिए ये न्यूमेरिकल के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो वस्तु होगा, पहले वाले पृष्ठ के द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब, यानी पहला वाला पृष्ठ जो प्रतिबिंब बनाता है वही प्रतिबिंब इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए वस्तु का काम करता है। पहला वाला पृष्ठ जो प्रतिबिंब बनाता है वही प्रतिबिंब इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए वस्तु का काम करता है। यानी ये दूसरा वाला पृष्ठ के लिए वस्तु कहाँ पर रखी हुई है, I dash पर, वहां पे जहां पर ये पहला वाला पृष्ठ प्रतिबिंब बनाता है। तो पहला वाला प्रतिबिंब यहाँ पे प्रतिबिंब बना रहा है, ठीक है। तो यही प्रतिबिंब इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए वस्तु का काम करेगी, ठीक है। तो चलिए अब फार्मूले को अप्लाई करते हैं। एन टू बटे भी, यानी बाद वाला पहले लिखते हैं, तो बाद वाला क्या है, देखिए एन टू से एन वन में जा रहा है, तो बाद वाले बाद में कौन है, एन वन। तो यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, एन वन बटे क्या होता है, भी, यानी जहाँ प्रतिबिंब बन रहा है। तो दूसरे वाले पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब आई पर बन रहा है, यानी आई के बीच की दूरी कितना है, भी। तो यहाँ पे हमने कह दिया भी माइनस एन ओ, देखिए एन वन, एन वन माने पहला वाला पृष्ठ जहाँ से प्रकाश की किरण चली है। तो कहाँ से प्रकाश की किरण चली है, इस यहाँ से। देखिए दूसरे वाले पृष्ठ के लिए प्रकाश की किरण यहीं चली है, तो इसका माध्यम कितना है, एन टू, तो इसका माध्यम कितना हो जाएगा, एन टू बटे यू, यू यहाँ पे ऑब्जेक्ट की दूरी। अब ऑब्जेक्ट की दूरी ओ को नहीं रखेंगे, अभी अभी हमने बताया कि इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए पहले वाला पृष्ठ द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब ही वस्तु का काम करता है। तो इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए I dash क्या काम करेगा, प्रतिबिंब का काम करेगा, सॉरी वस्तु का काम करेगा। तो I dash का कितना हो जाएगा, I dash यानी यू, दूसरे वाले पृष्ठ के लिए वस्तु कौन काम कर रहा है, I dash, और I dash का दूरी कितना लिया है हमने, भी डैश, तो एन टू के बटे कितना हो जाएगा, V dash is equal to, अब देखिए N two minus N one यानी बाद में से पहले वाले को घटाते हैं, बाद में कौन सा पृष्ठ है दूसरे से इसमें जा रहा है, तो N one minus N two हो जाएगा, N one minus N two बटे आर त्रिज्या, दूसरे वाले पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या हमने कितना लिया है, are to लिया है। समीकरण नंबर दो। ठीक है, ये समझ में आया कि नहीं आया, ना समझ में आया हो तो रिवर्स करके आप समझिए, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट यही है, इसके आगे सब चीज़ें एकदम आसान है, कुछ भी समझना नहीं है, नॉर्मल मैथमेटिक्स है। ठीक है, चलिए समीकरण एक और दो को जोड़ देते हैं, समीकरण एक प्लस समीकरण दो, समीकरण एक और दो को जोड़िए, देखिए क्या है, एन टू जोड़ेंगे कैसे, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड के साथ, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के साथ। तो इसका लेफ्ट हैंड साइड लिख लिया, अब इसका left hand side N one बटे भी माइनस एन टू बटे भी डैश इज इक्वल टू, अब इसका राइट हैंड साइड लिखते हैं, N two minus N one के बटे आर वन माइनस यहाँ पे sorry plus N one minus N two के बटे are to. ठीक, कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, देखिए एन टू बटे भी डैश प्लस में है, एन टू बटे भी डैश माइनस में है, तो ये वाला इससे कैंसिल हो जाएगा। अब जो बचा है उसको हम लोग लिख लेते हैं। ठीक है, ध्यान से देखिए क्या बचा है, ये प्लस में इस प्लस वाले को पहले लिख लेते हैं, एन वन बटे भी, ये माइनस में है इसको बाद में लिखते हैं, एन टू बटे यू. ठीक है ना, N two minus N one के बटे कितना है, आर वन. अब देखिए इसमें से माइनस कॉमन कर लेते हैं, इन दोनों में से माइनस कॉमन करेंगे तो प्लस का गुणा माइनस में होगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें से माइनस कॉमन किया है तो जो प्लस में है वो माइनस, जो माइनस में है प्लस, यानी एन टू प्लस हो जाएगा, एन वन क्या होगा, माइनस हो जाएगा, यानी N two minus N one के बटे कितना हो जाएगा, are to. ठीक है, अब यहाँ से देखिए कितना हो रहा है, एन वन बटे भी माइनस एन टू बटे U is equal to N two minus N one दोनों में कॉमन है, कॉमन कर लेते हैं, N two minus N one, क्या बचा one upon R one minus one upon R two. ठीक है, इतनी बातें आपको समझ में आई कि नहीं आई। अब देखिए यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे एन टू नहीं होगा, यहाँ पे एन वन है, देखिए एन वन एन वन दोनों है, तो यहाँ भी आपका एन वन होगा, यहाँ भी आपका क्या होगा, एन वन होगा। तो दोनों में से एन वन को कॉमन कर लेते हैं, एन वन कॉमन कर लिया, इधर क्या बचेगा देखिए one upon V minus one upon U is equal to N two minus N one, ऐसे ब्रैकेट में लिखिए थोड़ा अच्छा लगे, ठीक है। और इधर क्या बचा है one upon R one minus one upon R two, ठीक है। ये एन वन इधर गुणा में उधर जाएगा, भाग में हो जाएगा, इधर क्या बचेगा one upon V minus one upon U is equal to N two minus N one के बटे एन वन, और इधर क्या बचेगा one upon R one minus one upon R two, ठीक है। अब यहां से देखते हैं क्या बचेगा, one upon V minus one upon U is equal to N two का भाग एन वन में देंगे तो एन टू बटे एन वन होगा, एन वन बटे एन, दोनों को अलग अलग कर दे रहे हैं, समझ रहे हैं ना, एन टू बटे एन वन एक बार, फिर एन वन बटे एन वन करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। इधर क्या बचा है one upon R one minus one upon R two. हम मान लेते हैं एन टू बटे एन वन का जो मान है वह एन है, हमने क्या माना एन टू बटे एन वन का जो मान है, इस पूरे का जो मान आ रहा है वह कितना आ रहा है, एन आ रहा है, ठीक है। तो इस पूरे के स्थान पर क्या लिखते हैं, एन लिखते हैं। तो one upon V minus one upon U is equal to, यहाँ पे इस पूरे के स्थान पर एन लिख रहे हैं, तो एन माइनस कितना हो जाएगा वन, और इधर क्या बच रहा है one upon R one minus one upon R two, ठीक। इतनी बातें समझ में आई कि नहीं है। देखिए लेंस मेकर फार्मूला यहाँ तक भी आप लिख करके छोड़ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ तक भी लिखेंगे और लिख देंगे कि यही लेंस मेकर फार्मूला है तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। अब इसके आगे हम लोग देख लेते हैं, ये भी लेंस मेकर फार्मूला है, ध्यान दीजिएगा, ये भी लेंस मेकर फार्मूला है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, यहाँ तक भी लिख कर छोड़ देंगे, ठीक है। अब देखिए अगर वस्तु को हम लोग अनंत पर रख दें, वस्तु को कहां पे रख रहे हैं, अनंत पर। जब वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तब प्रतिबिंब कहां पे बनता है, एफ पर बनता है, मुख्य फोकस पर बनता है। उत्तल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब का बनना आपने क्लास टेंथ में भी पढ़ा होगा। अनंत पे जब वस्तु को रखा जाता है, यहाँ पे लिख देते हैं यदि u अनंत पर हो तो v का मान कहाँ बनेगा, f पर बनेगा। तो चलिए इस वाले वैल्यू को यहाँ पे उठा करके रख देते हैं। तो one upon v, sorry v के स्थान पर कितना रखना है, f, minus one upon u, u के स्थान पर कितना रखना है, अनंत रखना है, इनफाइनाइट। तो यहाँ पे n माइनस वन जो बचा है उसको लिख देते हैं one upon R one minus one upon R two. अगर वन अपॉन इन्फिनिटिव है तो वन अपॉन इन्फिनिटिव का मान कितना होता है, जीरो। इसका मान जीरो आएगा ना, कैसे देखिए वन अपॉन इन्फिनिटिव है, इन्फिनिटिव मतलब वन अपॉन जीरो, इसको देखिए एक के भाग एक बटा जीरो है, इसी को देखिए ऐसे लिख दिया। अब जीरो है तो जीरो के बट्टे वन करेंगे, भाग को गुणे में बदलेंगे, एक का गुणा जीरो में करेंगे, जीरो जीरो बट्टे एक, यानी कि मान कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है ना। तो वन अपॉन इन्फिनिटिव का जो मान आता है वह कितना आता है, जीरो आता है, इतना आप जानते रहिए। तो यहाँ पे ये हो जाएगा जीरो, ये वाला कितना होगा, जीरो होगा, ये पूरा जीरो हो गया है, इसके स्थान पर जीरो लिखेंगे तो बचेगा को, ये वो देख लीजिए one upon F is equal to N minus one, और इधर क्या बचा है one upon R one minus one upon R two. ये जो आया है यही लेंस मेकर फार्मूला है, ये जो आया है यही क्या है, लेंस मेकर फार्मूला है। अगर यहाँ पे भी आप डायरेक्ट वन अपॉन एफ भी लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसको आप इक्वेशन नंबर थर्ड बोल दीजिए, यहाँ पे इक्वेशन नंबर फोर देख लीजिए, ठीक है। इक्वेशन तीन और चार की तुलना कर दीजिए तो ठीक है, यही लेंस मेकर फार्मूला है। ये क्या है, लेंस मेकर फार्मूला, ठीक। लेंस मेकर फार्मूला कब, सूत्र, लेंस मेकर सूत्र कब, जब लेंस के दोनों ओर का माध्यम क्या होगा, समान होगा, पहला वाला कंडीशन, ठीक है। अब देखिए अगर तीन और चार की तुलना करते हैं, इसके थोड़े से आगे अगर आप समझना चाहें, तीन और चार की अगर तुलना करेंगे तो आप देख रहे हैं कि तीन और चार का लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, इसका लेफ्ट हैंड साइड, इसका left hand side equal equal, तो राइट हैंड साइड भी आपस में क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। यदि दो समीकरण के लेफ्ट हैंड साइड बराबर हैं तो उसके राइट हैंड साइड भी आपस में क्या होने चाहिए, बराबर। तो जब बराबर होंगे तो वन अपॉन एफ का जो मान आएगा, ठीक है ना, यहाँ पे चलिए लिख देते हैं, लिखना नहीं केवल समझना है आपको। तो वन अपॉन एफ, इसका राइट हैंड साइड क्या है, लेफ्ट हैंड साइड क्या है, one upon V minus one upon U. यही है यू वी एफ में संबंध लेंस के लिए आपने प्रूफ किया, आप जानते भी होंगे। लेंस के लिए यू वी एफ में संबंध यहाँ से भी आप लोग प्रूफ कर सकते हैं, ठीक है। अगर लेंस के लिए यू वी एफ का संबंध निकालना है तो इसी के आगे दोनों की तुलना करेंगे, दोनों की तुलना करके one upon F is equal to one upon V minus one upon U भी हो सकता है। तो इसको आपको नहीं लिखना है, केवल समझना है, ठीक। तो ये है लेंस मेकर सूत्र। कब? जब लेंस के दोनों ओर का जो माध्यम है वह क्या है, समान है, ठीक है ना। अगर लेंस के दोनों ओर का माध्यम समान है तो कैसे आप लेंस मेकर फार्मूला को सिद्ध करेंगे, ये रहा। एकदम आसान तरीके से हमने आपको समझाने का प्रयास किया है। आई होप चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। फिर भी कोई डाउट है, कोई समस्या है तो आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, आप हमसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कीजिए, एकदम इजी तरीके से हमने आपको समझाया है। वीडियो को पॉज करके इसको आप लोग आसानी से नोट कर लीजिए। आई होप ये सब चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब इसके बाद आपका लेंस मेकर फार्मूला में जो दूसरा हेडिंग होने वाला है वह है जब लेंस के दोनों ओर का माध्यम भिन्न भिन्न हो, ठीक है ना। इसके पहले हमने क्या पढ़ा, लेंस के दोनों ओर का जो माध्यम था वह क्या था, समान था। अब जो माध्यम है वह अलग अलग है। ध्यान दीजिएगा, इस बार जो हम लोग लेंस बना रहे हैं वह पतला लेंस नहीं बना रहे हैं, ठीक है ना। इस बार थोड़ा सा लेंस हम लोग कुछ इस प्रकार से बना रहे हैं, द्विउत्तल लेंस जिसे कहते हैं। इसके पहले जो लेंस हमने बनाया था वह कैसा था, पतला लेंस था, लेकिन इस बार लेंस हम लोग द्विउत्तल लेंस बना रहे हैं, यानी पतला लेंस नहीं है, ठीक है। दोनों तल उत्तल वाले ही हैं लेकिन पतला लेंस नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए, सपोज करते हैं इधर का जो माध्यम है वह एन वन है, ठीक, ये वाला जो माध्यम है वह एन टू है, ठीक है, और ये वाला जो माध्यम है वह एन थ्री है। इसके पहले इधर भी एन वन, इधर भी एन वन, लेकिन अब माध्यम क्या है, चेंज, ये एन वन, ये एन टू, ये एन थ्री। लेकिन ध्यान देने वाली बात यहाँ पे है कि एन टू जो है ग्रेटर देन एन वन है, ठीक है, एन टू का मान एन वन से बड़ा है और एन टू का मान एन थ्री से भी बड़ा है, ठीक है ना। एन टू यानी इसमें सबसे सघन माध्यम है, एन टू कैसा है, सघन माध्यम है, ठीक। N two is greater than N one और N two is greater than N three है। दोनों ओर का मीडियम क्या हमने लिया है, चेंज लिया है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, ये कोई वस्तु है, ठीक है, इसका पहला, ये जो द्विउत्तल लेंस है इसका पहला पृष्ठ ये वाला था, तो इसकी जो त्रिज्या होगी वह इस साइड कहीं पे होगी। मान लेते हैं इसकी त्रिज्या कितना है, R one, sorry C one है। वक्रता केंद्र कितना है, सी वन। दूसरे वाले का वक्रता केंद्र हम लोग मान लेते हैं कहाँ पे है, यहां पर है, सी टू, ठीक है, सी वन सी टू हो गया है। अब देखिए यहां पर जो ऑब्जेक्ट रखा है हमने सपोज करते हैं यहां पे रख दिया है, इस ऑब्जेक्ट से पहली किरण चलेंगी, ऐसे होते हुए सीधे निकल जाएंगे, ठीक है ना। अब दूसरी किरण जब हम लोग चलाएंगे, ठीक है, दूसरी वाली किरण ऐसे चली, ठीक है, ऐसे चली। अब यहां पे क्या होगा, अपवर्तन होगा, ठीक है ना। ये N1 से N2 में जा रहा है, N2 क्या है, ज्यादा है, N1 क्या है, कम है, यानी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है। देखिए N2 ज्यादा है, N1 कम है, यानी ये विरल ये सघन माध्यम, यानी ये प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है। अब यहाँ पे हमें जरूरत होगी अभिलंब की, तो हम ऐसे अभिलंब खींच देते हैं, ठीक है। ये अभिलंब हमने खींच दिया, ये क्या है, कैपिटल N1 है, ये स्मॉल n1, ये कैपिटल N1। N1 मतलब नॉर्मल, नॉर्मल मतलब अभिलंब। इस प्रकाश की किरण को ऐसे जाना चाहिए था, इस प्रकाश की किरण को ऐसे जाना चाहिए था स्ट्रेट, देखिए, लेकिन यहां पे यह पृष्ठ पड़ गया। इस अपवर्तन पृष्ठ के कारण ये जो किरण है ये क्या होगी, विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रही है, यानी कि थोड़ा सा इधर डाइवर्ट होगी, ठीक है ना। अब थोड़ा सा डाइवर्ट होगी तो ये प्रकाश की किरण ऐसे जाएगी, ठीक है, थोड़ा सा डाइवर्ट हुई, इसको ऐसे जाना चाहिए था लेकिन वैसे न जा करके ऐसे गई, ठीक है ना। अब देखिए ये प्रकाश की किरण अगर यहाँ पे ये प्रकाश की किरण ऐसे सीधे निकल जाती, ध्यान से देखिएगा, ये प्रकाश की किरण ऐसे सीधे निकल जाती अगर ये दूसरा वाला पृष्ठ बीच में ना होता, ठीक है ना। इस दूसरा वाला पृष्ठ यहाँ पे आ गया, यानी ये प्रकाश की किरण फिर से अपवर्तित होगी। अब अपवर्तित होगी, ये प्रकाश की किरण देखिए ऐसे डायरेक्ट जा रही है, दूसरा वाला प्रकाश की किरण ऐसे, यानी एक प्रकाश की किरण ऐसे है, दूसरा प्रकाश की किरण ऐसे, ये दोनों प्रकाश की किरण एक दूसरे को कभी भी आपस में काटेंगी नहीं काटेंगी, क्योंकि इन दोनों के बीच में फैलाव है। तो इनको आप पीछे बढ़ाएंगे, ये प्रकाश की किरण ऐसे, इसको पीछे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे काटेंगे तो यहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा। उसी प्रकार से इस वाले पृष्ठ के लिए देखते हैं, पहले वाले पृष्ठ के लिए ये वाला जो प्रकाश की किरण थी इसको हम लोग ऐसे पीछे बढ़ाते हैं, ठीक है ना, ये सामने कहीं भी नहीं काटेंगी, नहीं काटेंगी, इसलिए पीछे बढ़ाया हमने, और इसको भी हमने क्या किया है, पीछे बढ़ाया है, ठीक है ना। इसको सीधे लाइन से कर देते हैं, तो यहाँ पे काटा, यानी पहले वाले पृष्ठ के लिए जो प्रतिबिंब बना है वह कहाँ पे बना है, यहाँ पे, ठीक है। ये एकदम स्ट्रेट रहेगा, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा इधर उधर फिगर में हो सकता है हमारा, आप लोग एकदम स्ट्रेट बनाइएगा, ठीक है। ये लाइन एकदम स्ट्रेट ऐसे होना चाहिए, ठीक है ना। तो पहले वाले पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब यहाँ पे बना। अब ये प्रकाश की किरण जो पहले अपवर्तित हुई है, ये किरण इसको ऐसे सीधे जानी चाहिए थी, लेकिन सीधे नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दूसरा वाला पृष्ठ भी पहुंचा हुआ है। तो ये दूसरा वाला पृष्ठ से प्रकाश की किरण किधर जाएगी? सबसे पहले हमें अभिलंब खींचना है, तो इस दूसरे वाले पृष्ठ पर जब अभिलंब खींचेंगे तो उसके वक्रता केंद्र से मिलाएंगे, ठीक है ना, वक्रता केंद्र से मिलाते हैं, तो यहां पे हमने बनाया, ठीक है। अब देखिए ये प्रकाश की किरण अभिलंब, ये क्या है, N2 है, दूसरा वाला है, दूसरा वाला नॉर्मल है। देखिए N2 से N3 में जा रहा है, N2 ज्यादा है यानी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रहा है, और जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी, ठीक है ना। तो ये अभिलंब है, इससे दूर भागेगी, यानी ये वाली जो प्रकाश की किरण होगी वो इस साइड भागेगी, तो इस साइड भागेगी तो कुछ इस प्रकार से जाएगी, ठीक है। यानी कि जो इमेज बन रहा है वह आई यहां पे बन रहा है, एक्चुअल इमेज कहां पे बन रहा है, आई, ठीक है। अब वही काम करना है, हमें दूरी को दर्शाना है, ठीक है। पहला वाला समझ रहे होंगे तो ये सब एकदम आपको आसान लग रहा होगा। ये देखिए यहां से यहां तक की दूरी हमने मान लिया है आर वन है, यहां से यहां तक की दूरी आर वन है, ये वाली जो दूरी हमने माना होगा वो are to होगा, ठीक है। वस्तु की दूरी कितना है, यू है, ठीक है। पहले वाले के लिए जो प्रतिबिंब बना, पहला वाला पृष्ठ प्रतिबिंब यहाँ पे बना रहा है तो पहले वाले पृष्ठ के लिए जो मानते हैं वो भी डैश, ठीक है। एक्चुअल में प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है तो प्रतिबिंब की दूरी होती है भी, तो ओरिजिनल प्रतिबिंब यहाँ बना रहा है तो दूरी हमने मान लिया है बी, ठीक है। समझ गए फिगर, एकदम आसान फिगर था, कोई भी दिक्कत होगी तो फिर से रिवर्स करके देखिएगा। पहला वाला फिगर अगर आपने देखा होगा तो आसानी से इस फिगर को समझ पाएंगे, ठीक है ना। अब चलिए फार्मूले को अप्लाई करते हैं, ठीक है। पहले वाले पृष्ठ के लिए, पहले पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, लेंस के पहले पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, देखिए मेन फार्मूला आपको तो पता रहना चाहिए, अपवर्तन का सूत्र। मेन फार्मूला क्या है बताइए, मेन फार्मूला ये वाला है, एन टू बटे भी माइनस एन वन बटे U is equal to N two minus N one बटे आर, ठीक। इसी फार्मूले को अप्लाई करते हैं। सबसे ये किसी एक पृष्ठ के द्वारा अपवर्तन का सूत्र है, ठीक है। तो पहले वाले पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र लिखेंगे इससे। तो चलिए देखिए, बाद में प्रकाश की किरण एन टू में जा रहा है, यही एन टू है ना, तो N two minus N two बटे कितना भी, भी मतलब प्रतिबिंब की दूरी। तो पहला वाला पृष्ठ प्रतिबिंब कहां बना रहा है, पहला वाला पृष्ठ देखिए प्रतिबिंब I dash पर बना रहा है, और I dash की दूरी हमने क्या लिया है, भी डैश। तो एन टू बटे कितना हो जाएगा, V dash minus N one बटे यू. तो एन वन पहला वाला माध्यम एन वन है बटे यू, यू मतलब ऑब्जेक्ट की दूरी, वस्तु की दूरी हमने क्या लिया है, यू है, तो यू ही रहेगा, is equal to N two minus N one बटे आर, आर मतलब वक्रता त्रिज्या, पहले वाले पृष्ठ का वक्रता त्रिज्या हमने लिया है आर वन, तो यहां पे क्या हो जाएगा आर वन, समीकरण नंबर एक। अब द्वितीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र लिखते हैं, द्वितीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, द्वितीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र एकदम आसान है, अगर समझ रहे होंगे तो एकदम आसान आपको लग रहा होगा। द्वितीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र देखिए, द्वितीय पृष्ठ में प्रकाश कहाँ से एन टू से एन थ्री में जा रहा है, यानी बाद वाला लिखते हैं पहले, तो बाद वाला क्या है एन थ्री, एन थ्री के बटे भी, भी मतलब प्रतिबिंब, दूसरा वाला पृष्ठ प्रतिबिंब कहाँ पे बना रहा है आई पे, और आई के बीच की दूरी जो हमने लिया है वो कितना लिया है भी, तो एन थ्री के बटे भी माइनस एन वन बटे यू, एन वन मतलब पहला वाला जहां से प्रकाश की किरण जा रही है, तो पहले दूसरे वाले पृष्ठ के लिए प्रकाश की किरण यहां से जा रही है, एन टू से जा रही है, तो यहां पे क्या हो जाएगा एन टू बटे यू, यू मतलब ऑब्जेक्ट की दूरी। ऑब्जेक्ट की दूरी हमने भी आपको बताया कि दूसरे वाले पृष्ठ के लिए जो ऑब्जेक्ट होता है, दूसरे वाले पृष्ठ के लिए जो वस्तु होता है, वह पहले वाले पृष्ठ के द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है। यानी यह पहला वाला पृष्ठ जहां प्रतिबिंब बनाएगा वहीं प्रतिबिंब इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए वस्तु का काम करेगा। तो पहला वाला पृष्ठ यहां पे प्रतिबिंब बना रहा है, अब यही प्रतिबिंब इस दूसरे वाले पृष्ठ के लिए वस्तु का काम करेगा। यानी दूसरे वाले पृष्ठ के लिए जो वस्तु होगा वह क्या है, I dash है, और I dash के बीच की दूरी हमने क्या लिया है, भी डैश। तो एन टू के बट्टे क्या हो जाएगा, V dash is equal to N two minus N one, यानी बाद में से पहले वाले को घटाते हैं, तो बाद में क्या है एन थ्री, पहले क्या है एन टू, तो क्या हो जाएगा N three minus N two बटे वक्रता त्रिज्या, दूसरे वाले पृष्ठ का वक्रता त्रिज्या क्या है आर टू, समीकरण नंबर दो, ठीक है ना। अब समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ देते हैं, समीकरण एक प्लस समीकरण दो। चलिए समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़िए, तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड के साथ जोड़ते हैं, एन टू के बटे V dash minus N one बटे यू, अब इसका left hand side N three के बटे भी माइनस एन टू बटे भी डैश, ठीक है, इज इक्वल टू अब इसका N two minus N one के बटे आर वन, ठीक है ना। अब इधर N three minus N two के बटे are to, ठीक है। ये देखिए इससे कैंसिल हो जाएगा, क्या कैंसिल हो गया, जो बचा है उसको अब लिख लेते हैं, ठीक है ना। अब जो बचा है उसको हम लोग लिख लेते हैं, क्या बचा है देखिए इस प्लस वाले को पहले लिख लेते हैं, यानी एन थ्री के बटे भी माइनस एन वन के बटे you is equal to, देखिए यहाँ से हम लोग क्या कह रहे हैं, ऐसे ही रहने देते हैं, N two minus N one के बटे R one plus N three minus N two के बट्टे आर टू, ठीक। और यही जो फार्मूला आया है इसी फार्मूले को हम लोग कहते हैं लेंस मेकर फार्मूला, ठीक है ना। ये फार्मूला कब है, जब लेंस की दोनों ओर का माध्यम क्या हो, विपरीत हो। ये फार्मूला क्या है, लेंस मेकर सूत्र, ठीक है। इस वाले फार्मूले से देखिए आप पहला वाला फार्मूला भी प्राप्त कर सकते हैं। पहले वाले फार्मूले में एन वन यानी यहाँ एन वन था, यहाँ भी एन वन था, यानी एन थ्री के स्थान पर क्या था, एन वन था, ठीक है ना। पहला वाला फार्मूला अगर माध्यम समान हो, देखिए उससे चलिए प्राप्त कर लेते हैं, माध्यम समान हो, ठीक है ना। आपको यहीं तक लिखना है केवल, आगे हम लोग केवल आपको समझाने के लिए कि यहाँ से पहला वाला भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर माध्यम समान हो तब बताइए N three is equal to N one, यानी कि एन वन के, एन थ्री के स्थान पर हमें क्या लिखना था, एन वन लिखना था। तो चलिए लिख देते हैं, यहाँ पे एन थ्री के स्थान पर एन वन बटे वी माइनस एन वन बटे U is equal to N two minus N one के बटे आर वन, ठीक है, प्लस एन थ्री की जगह कितना, N one minus N two के बटे आर टू, ठीक है। यहाँ से एन वन को कॉमन कर लेते हैं, क्या बचा, one upon V minus one upon U, ठीक है ना। यहाँ N two minus N one के बटे आर वन, यहाँ माइनस कॉमन करेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, N two minus N one के बटे are to, ठीक है ना। ये सब आपने इसके प्रीवियस में कर लिया है। अब ये एन वन इधर गुणे में सबसे पहले इधर कॉमन लेंगे, ठीक है ना, one upon V minus one upon U है इज इक्वल टू, सर देखिए ये एन वन अभी हमने नहीं लिखा है, N two minus N one, N two minus N one दोनों में है, कॉमन कर लिया, N two minus N one, ठीक है। ये एन वन जो इधर गुणे में था इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा। अभी इधर क्या बचा है, जब कॉमन किए हैं तो क्या बचा है, ये सब चीजें आपने कर लिया इसके प्रीवियस में, करना नहीं है, वन अपॉन आर टू, ठीक है ना। अब देखिए एन टू बटे एन वन, एन टू बटे एन वन होगा। अब one upon V minus one upon U को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन एफ लिख सकते हैं ना। फार्मूला आप लोग जानते हैं, यू भी अपने संबंध जो होता है, ठीक है। एन टू बटे एन वन होगा, यहाँ से अलग अलग करेंगे तो एन टू बटे एन वन, यहाँ पे देखिए एन वन बटे एन वन होगा तो वन हो जाएगा, ठीक। इधर क्या बचा, one upon R one minus one upon R two. N two बटे एन वन को हम अगर एन लिख दें तो one upon F is equal to हो जाएगा एन माइनस वन, और यहाँ से one upon R one minus one upon R two, ठीक है। तो ये जो पहला वाला फार्मूला हमने प्रूफ किया था, तो इससे हम लोग दूसरा वाला भी फार्मूला क्या कर सकते हैं, प्रूफ कर सकते हैं। सेम टू सेम फार्मूला यही आया था कि नहीं, ठीक है, तो यहाँ से फार्मूला हम लोग प्रूव कर सकते हैं। जो लेंस के दोनों ओर का माध्यम भिन्न भिन्न हो तो कैसे लेंस मेकर फार्मूला को आप लोग सिद्ध करेंगे, ये तरीका है। ठीक है, एकदम आसान तरीका था, आई होप आपको समझ में आया होगा। यहाँ से देखिए लेंस की जो फोकस दूरी है वह किस किस पर निर्भर कर रही है, एन पर निर्भर कर रही है और वक्रता त्रिज्या पर निर्भर कर रही है। ठीक है, तो लेंस की जो फोकस दूरी है वह अपवर्तनांक पर निर्भरता अगर निकालना है तो लेंस की फोकस दूरी की अपवर्तनांक पर निर्भरता एन माइनस वन होगी। ये सब चीजें कांस्टेंट हो जाएंगी जब अपवर्तनांक की बात करेंगे। ठीक है, तो one upon F is equal to N minus one बटे वन माइनस आर वन, ठीक है, are to, ये जो फार्मूला है। ठीक है, तो अपवर्तनांक पर फोकस दूरी एफ कैसे निर्भर कर रहा है, एन माइनस वन के रूप में। वक्रता त्रिज्या पर कैसे निर्भर कर रहा है अगर सिद्ध करना है तो directly proportional to one upon R one minus one upon R two. ये सब चीजें भी हमने सार्ट में पढ़ लिया है कि कैसे फोकस दूरी अपवर्तनांक पर निर्भर करता है और कैसे फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या पर निर्भर करता है। तो ये अपवर्तनांक पर निर्भरता है फोकस दूरी की और ये क्या है, वक्रता त्रिज्या पर निर्भरता। हमें कहाँ तक पढ़ना है, लेंस मेकर फार्मूला पढ़ना है। तो लेंस मेकर फार्मूला जब दोनों ओर का मीडियम अलग अलग हो तो यहाँ तक है। ठीक है ना, तो वीडियो को पॉज करके आप लोग लेंस मेकर का जो फार्मूला है जहाँ तक आपको लिखना है लिख लीजिए, चाहे तो आप पूरा भी लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। एकदम आसान था लेंस मेकर फार्मूला, थोड़ा सा फिगर डिफिकल्ट लग रहा होगा आपको। ठीक है, फिगर में कोई दिक्कत हो तो फिर से बार बार रिपीट करके देखिए, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आई होप लेंस मेकर के जो फार्मूले आपको आज सिद्ध कराए गए हैं वो सब आपको समझ में आ गए होंगे। कोई डाउट है, कोई समस्या है, कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को रिवर्स करके देख सकते हैं, ग्रुप में मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप आज की इस वीडियो में जितनी भी चीज़ें बताई गई हैं सब आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में उस बेल वाले आइकन को भी दबाइए ताकि जैसे ही हम कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुंच सके। ठीक है, चलिए आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक।